पांच वर्षों में नंबर वन महिला अपराध में बन गया है एक लाख नौ हजार महिला अपराध की घटनाएं पिछले चार वर्षों में 33,000 महिलाओं के साथ दुशकरम की घटनाएं राज्यस्थान में 22 प्रतिशे देश की महिला दुश्कर्म की घटना है राज्यस्थान में ये अपने आप में राज्यस्थान को नंबर वन महिला अपराध में बनाता है और कुल मिलाकर लगबग 10 लाग से ज़्यादा अपराधी घटनाओं को रिजिस्टर किया गया और परधान मंतरी जी ने क रहा था कि महिलाओं पर अपराध की घटनाओं पर राज्यों को कड़े कदम उठाने चाहिए और सोनिया जी और राहुल गांदी जी के आदेश पर मुख्यमंतरी अशोग एलोजी ने कड़े कदम उठाए और अपने ही मंतरी को बर्खास्त कर दिया बर्खास्त इसलिए कि कि राजेंदर गुडाजी ने राज्यस्थान की हालात पर चिंता व्यक्त की कि दूसरे राज्यों को छोड़के राज्यस्थान में जो महिलाओं के खिलाफ अपराध की घटनाएं बढ़ रही है उसकी चिंता की जाए चर्चा की जाए और मुख्यमंतरी अशोग एलोजी राहुल गांदी जी सोनिय गांदी जी के अदेश पर उसको ही बरकास्त कर दिया और उन्होंने क्या कहा रेजंदर सिंग उडाजी ने कि विधान सभा में मैं सीम से वान और जवाब मांगूंगा और बड़ी बात ये कही है किसी और नहीं जो साड़े चार साल राज्यस्ता राज्यस्तान की सरकार में अशोग गैलो जी की सरकार में मंत्री रहे उन्होंने कहा परदेश में सीम का इकबाल खतम हो गया है ये बहुत बड़ी बात है एक जो आपका मंत्री साड़े चार साल आपके साथ रहा उन्होंने का राज्यस्तान में अराजकता का महौल है CM विधान सभा में आते हैं ना आते हैं ना जवाब देते हैं और ये मैं नहीं कह रहा जी ये राज्यस्थान में कॉंग्रेस के मंत्री ही अपने मुख्य मंत्री से सवाल खड़े करते हैं एक मंत्री तो यह हैं जिन्होंने हिम्मत करके महिला अपराद पर कोई बात कही दूसरे मंतरी जिनको उनने शेह दे रखी है और सरक्षन दे रखा है सोनिया जी राहुल जी के आदेश पर जिनको बचाने का काम किया है अशोग एहलो जी ने वो शांती धारिवाल जी क्या कहते है जब महिला के साथ बलातकार की घटना हुई अपराद की घटना ही तो उनने कहा ये मर्दों का परदेश है और पूरे कॉंग्रेसी ठाक का मार के हसते हैं मंतरी और विधायक और मजाग उड़ाते हैं सोनिया जी प्रियंका जी राहुल जी इस पे कोई जवाब नहीं देगा के कॉंग्रेस पार्टी का